भाई ये वीडियो इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन भाई जो बिगिनर्स हैं, पहला अटैम्प्ट है ना SSC MTS का, उनके लिए भाई एकदम गोल्डन वीडियो होने वाली है, ठीक है। जो एक्सपीरियंस बच्चे होते हैं, जो पहला अटैम्प्ट दूसरा अटैम्प्ट दे चुके होते हैं, सिलेक्शन नहीं हुआ होता है, पढ़ रहे होते हैं लगातार, वो और जो अभी बिगिनर्स हैं यानी कि आप, ठीक है, आप लोग अलग क्या करते हो वो मैं आपको बता दूंगा, जिससे क्या होगा आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई अभी से हमको क्या पढ़ना है, ठीक है, समझ रहे हो। वो जो एक साल का गैप है ना, छः महीने आठ महीने एक साल का गैप है, वो भाई ख़त्म कर सकते हो आप। वीडियो ध्यान से देख लेना, इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं क्लियर कर दूंगा। आपका एग्ज़ाम भाई तीस सितंबर से, सॉरी हाँ तीस सितंबर से चौदह नवंबर तक चलेगा, डेढ़ महीने लगभग एग्ज़ाम चलेगा। तो हो सकता है भाई किसी भाई को थोड़ा ज़्यादा टाइम मिल जाए। तैयारी हल्की फुल्की है, घबराना मत बिल्कुल भाई, पॉजिटिव रहो। पिछली वीडियो नहीं देखी तो देख लेना भाई, कंपटीशन की रियलिटी बताई मैंने, रियलिटी क्या है। बहुत सारे जो बिगिनर्स हैं, वीडियोस नहीं देखी है मेरी पिछली वाली, उनको यही माइंड में है सत्तावन लाख फॉर्म है, इतने ज़्यादा फॉर्म है, इतना ज़्यादा कंपटीशन है, कट ऑफ हाई जाएगी और मैं तो कुछ नहीं हूँ, मैंने तो अभी थोड़ा बहुत ही पढ़ा है, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। अब मैं आपको देखो वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। पिछली वीडियो में कमेंट आ रहे थे भाई इंग्लिश के लिए आप बता दो कि भाई इंग्लिश हमें चैप्टर वाइज कहाँ से मिल जाएगी और सॉल्यूशन भी चाहिए हमें, पेज क्वालिटी बुक ओवरऑल बढ़िया चाहिए। उसके अलावा भाई जिस टीचर ने वो बुक लिखी है वो टीचर भाई अपने आप में खास है, रैंकर्स गुरुकुल के सर हैं, ठीक है। Prashant Solanki सर को सब हर कोई जानता होगा, शायद नहीं जानते होंगे क्योंकि बिगिनर्स हो आप, ठीक है। सब इंस्पेक्टर हैं दिल्ली पुलिस में और भाई ये इंग्लिश के टीचर हैं, ठीक है। इन्होंने भाई बुक लिखी है ये वाली, S Chand पब्लिकेशन की तरफ से आई है बुक। तो इस बुक में क्या एडवांटेज है, ये सीजीएल वॉरियर के नाम से ये मत सोचना कि भाई एमटीएस में काम नहीं आएगी, सीएचएसएल में काम नहीं आएगी, भाई उनमें ज़्यादा काम आएगी, सीजीएल से भी ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि मैं बता रहा हूँ, क्योंकि सीजीएल के क्वेश्चन हर कोई बच्चा लगा रहा है जो सीजीएल की तैयारी कर रहा है, लेकिन जो एमटीएस की तैयारी कर रहा है वो सीजीएल के क्वेश्चन नहीं लगा रहा। आप लोग सीजीएल के क्वेश्चन लगाओगे तो भाई इंग्लिश का जो कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चंस हैं, कहीं बाहर से नहीं पूछता, वहीं से बार बार रिपीट होते हैं क्वेश्चंस। इसमें क्या दे रखा भाई, previous year questions year wise दे रखा है, अप्रोच सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। आपको क्या चैप्टर मिल जाएंगे, ठीक है, एरर्स के अलग से चैप्टर है, ठीक है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का अलग से चैप्टर है, ठीक है। और इसके अलावा जैसे और चैप्टर हुए, कंजक्शन हुआ आपका, नाउन हुआ, प्रोनाउन हुआ, तो उनके अलग अलग चैप्टर दे रखे हैं, ईयर वाइज दे रखा है। जैसे 2023 के सारे क्वेश्चन पहले देखो मैं खोल के दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। देखो ये दिख रहा होगा आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट चैप्टर है, तो इसमें सबसे पहले सीजीएल प्री के 2023 के सारे क्वेश्चंस हैं, फिर उसके बाद 22 के सारे क्वेश्चंस हैं, फिर 21 के सारे क्वेश्चंस हैं, लास्ट तीन ईयर के क्वेश्चंस दे रखे हैं। अब देखो सॉल्यूशन दिखा दे रहा हूँ, सॉल्यूशन किस तरीके से दे रखा है। नॉर्मल सॉल्यूशन नहीं है इसमें, जैसे कि आपने जो कॉन्सेप्ट पहले पढ़ रखा है, ठीक है, उस कॉन्सेप्ट को रिवीजन के तौर पे आपको क्विक रिवीजन हो जाएगा, वहीं से सॉल्यूशन देखोगे। ये देखो कुछ इस तरीके से इन्होंने क्योंकि भाई देखो अपने आप में हर टीचर कोशिश करता है कि बच्चा भाई अच्छे से अच्छा सॉल्यूशन मिले, अच्छे से अच्छा कंटेंट मिले। बहुत सारी बुक्स मार्केट में अच्छी हैं, बुरी हैं, किसी में कुछ कमी है, किसी में कुछ कमी है। मेरे को ये बुक एकदम परफेक्ट लग रही है ऑलमोस्ट, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो भाई कोई बुक परफेक्ट नहीं है, ठीक है। लेकिन भाई मेरे हिसाब से मैं जहाँ तक बुक को देखा है अपने आप में भाई बेस्ट बुक है। एमटीएस की तैयारी भले ही कर रहे हो आप, सीजीएल के क्वेश्चंस लगाने हैं आपको, तो भाई ये बुक आपके लिए बेस्ट है। और भाई सीजीएल के क्वेश्चंस ही लगाओ मैं तो मानूंगा, क्योंकि आपका पैसे जाना नहीं है। फ़र्क क्या रहता है सीजीएल और एमटीएस में, केवल भाई लेंथी पेपर आता है थोड़ा सा एम सीजीएल का, वो भी मेंस की बात कर रहा हूँ, प्री लगभग सेम ही मिलेगा, ठीक है। एस इसमें पैसेज भी नहीं आता है एमटीएस में, तो आपके लिए और प्लस एडवांटेज यहाँ से हो जाती है। सारे क्वेश्चंस आप इसमें से लगा लोगे, कोई कॉन्सेप्ट आपको बाहर नहीं मिलेगा इससे, इन्हीं कॉन्सेप्ट में से क्वेश्चन आएगा। शर्त है आपने पहले ग्रामर और आपका वोकेबलरी पार्ट पढ़ रखा है, सिलेबस के तौर पर कर रखा है, चैप्टर वाइज यहाँ से करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो भाई इंग्लिश के लिए ये हो गया, आपको लिंक इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फटाफट से देख लेना, ये मत पूछना कहाँ मिलेगी कहाँ नहीं मिलेगी, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, मैं अमेजोन की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखो भाई आपको क्या करना है, जो बच्चे अभी बिगिनर्स हैं और जो भाई Experienced बच्चे हैं, एक्सपीरियंस बच्चे को भाई एक डेढ़ साल हो जाती है, उसके बाद उसको पता चलता है कि एसएससी तो भाई एक्चुअल में ये पूछ रही है, मैं इतना सारा पढ़ रहा था। फिर वो क्या करता है, चुनिंदा टॉपिक्स को पढ़ने लग जाता है, और जो फ्रेशर होता है वो उसकी जगह आता है। फिर वो क्या करता है, फ्रेशर सारे चैप्टर को पढ़ता है डिटेल में, फिर उसको पता चलता है कि भाई ये चैप्टर तो एक्चुअल में इतना डिटेल में आ ही नहीं रहा, ऊपर ऊपर से इतना इतना आ रहा है। तो भाई एसएससी ऐसे ही काम करती है। ये कैसे पता चलेगा आपको कि भाई आपको क्वेश्चंस कहाँ से और कैसे कितना डीप में पूछा जा रहा है, वो प्रीवियस ईयर से ही पता चलेगा। और नहीं तो कोई यूट्यूब पर वीडियो पड़ी हो किसी टीचर की, वो देख लेना कि हाँ भाई ये स्टैटिक स्टैटिक जीके का पार्ट या फिर हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, इनके पार्ट में से ये ये टॉपिक्स में से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, या फिर कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं डिटेल में ज़्यादा हैं, उनमें से वो पूछ ही नहीं रहा, फालतू की चीज़ें, ठीक है। तो आपको उतना ही करना है, समझ गए। आपको उतना करना ही नहीं है, फालतू में पढ़ने बैठ के लेके भाई एक एक घंटे दो दो घंटे लगे हुए हो, रिवाइज कर रहे हो, याद कर रहे हो बच्चों की तरह, भाई ऐसा नहीं होता। ऐसे ऐसे सी जी एल में लिमिटेड करना है। और ये बात आप अभी समझ जाओगे तो भाई आप अपना टाइम बचा लोगे, सीधा सीधा एक डेढ़ महीना जितना भी है भाई आपके पास, भाई तैयारी में लग जाओ। आपको करना क्या है, मैंने पहले तो आपको सिलेबस बता दिया कि सिलेबस भाई आपको इस तरीके से करना है जो एसएससी पूछ रही है, फैक्चुअल चीज़ें ज़्यादा पूछती है एसएससी। वॉर्स हुए, किसने क्या चीज़ें बनवाई हैं वो हुए, राज्य हुए थे पहले तो उनकी कैपिटल्स क्या थी, ठीक है, ये सारी चीज़ें पूछनी है, पूछता है मोटी मोटी चीज़ें, ठीक है। कौन कौन से आपके विद्रोह हुए, बुक्स कौन कौन सी थी जो हिस्ट्री में क्रांतिकारियों ने लिखी थी, ठीक है, ये सारी चीज़ें। करंट अफेयर का पार्ट एक तरफ आ जाता है, करंट अफेयर में भी टॉपिक्स हैं, ये वीडियो में बता चुका हूँ करंट अफेयर की क्या क्या टॉपिक्स आपको ज़रूरी हैं करने, ठीक है। चार पांच टॉपिक्स बताए हैं पहले वीडियोज़ में, ठीक है, चैनल पे पड़ी हुई है। इसके अलावा क्या बचता है आपका, जैसे हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी, इकोनॉमी, तो इनमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं। दो चीज़ें लगानी है, एक तो आपको जैसे मैंने इंग्लिश में बताया कि भाई आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस लगाने हैं प्रीवियस ईयर चैप्टर वाइज। इसके अलावा सेक्शनल मॉक लगाने हैं डेली, छोड़ना ही नहीं है सेक्शनल मॉक। ऐसा नहीं है कि आप आज पढ़ लो कल में लगा रहे हो, परसों पढ़ लो फिर उसके बाद लगा रहे हो, ऐसा नहीं भाई, डेली लगाने हैं आपको। जो mixed previous year sectional mock हैं वो सारे ही लगाने हैं। उससे क्या होगा भाई, आपको एकदम वैसा ही फील मिलेगा जैसा एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, और जो आपके क्वेश्चंस डाउट आ रहा है उनमें या फिर गलत जा रहे हैं उनको देखो क्यों जा रहे हैं, और उस कॉन्सेप्ट को भाई नोट कर लो, एक अलग से कॉपी बना लो, आप वहीं के वहीं उसे बुक मार्क कर लो या फिर कुछ भी कर लो भाई, उसको हम खोल के देखने का मन नहीं करता, लेकिन आपके पास कॉपी है, आपको याद है कि भाई इसमें से मुझे एक बार देखना ज़रूर है एग्जाम से पहले, तो वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। रिवीजन करते रहो उसका, ठीक है। और जो सिलेबस पढ़ा है आप उसको भी रिवीजन करते रहो, खासकर स्टैटिक जीके वाला पार्ट। स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस डायरेक्ट होते हैं, यानी कि वॉर है तो वॉर भाई वॉर है ही, ठीक है, लिमिटेड वॉर्स हैं उनको याद कर लो, ठीक है। अब बुक्स हैं, बुक्स याद कर लो लिमिटेड, ऐसा नहीं है सारी बुक्स करने बैठ गए, बुक्स में भी भाई इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं ऑथर हैं वो याद करने हैं, ठीक है। तो भाई आप छांटना सीख गए तो आप समझो भाई एसएससी में सिलेक्शन से ज़्यादा दूर नहीं हो, ये ट्रिक्स होती हैं। अब मैंने केवल आपको दो चीज़ें बताई हैं, केवल अपना सिलेबस तो अपनी जगह पर है, तो सिलेबस तो आपको करना ही है, इंग्लिश में तो खासकर करना ही है। इंग्लिश में भी देखो, इंग्लिश में बहुत सारी बुक्स हैं, नीतू मैम की बुक है इनफ है, आर एस अग्रवाल की बुक है इनफ है, एस पी बख्शी की, सॉरी एस पी बख्शी की जो बुक है भाई वो इनफ है, लेकिन इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ही पढ़ना उससे, बाकी बच्चे हिंदी मीडियम वाली बुक से नीतू मैम की पढ़ सकते हैं जिनके पास जो हिंदी मीडियम से है बच्चे। और ऐसा नहीं है भाई इंग्लिश समझ में नहीं आएगी यूपी बोर्ड वाले बच्चों को, कर लो आ जाती है, ठीक है। मैं भी यूपी बोर्ड से ही हूँ, बहुत सारे बच्चे यूपी बोर्ड के ही तैयारी करते हैं, ठीक है। तो और ये वाली बुक भी भाई बाइलिंगुअल है, ये मत सोचना इंग्लिश या हिंदी में है, ठीक है, बाइलिंगुअल मिलेगी दोनों, इंग्लिश और हिंदी दोनों मिक्स मिलेगी। देखो मैंने आपको तीन चार चीज़ें बताई हैं, इन्हीं में आपको घूमना है, फालतू इधर उधर कहीं नहीं सुनना, एक एक घंटे की वीडियो नहीं देखना। एक घंटे में जो वीडियो में करा रहा है आप उसे चार गुना कर लोगे सेल्फ स्टडी करोगे तो उससे, ठीक है। देखना वही है, ट्रिक देखनी है भाई, स्टैटिक जीके की ट्रिक देखनी है। जो आपका आधे एक घंटे का काम है वो आपने पंद्रह मिनट में ख़त्म कर दिया, वो है भाई, वो है स्मार्ट वर्क। ये नहीं है कि आप आ, किसी की भाई क्लास देखने लग गए, एक घंटे की क्लास है उसने उसमें पचास क्वेश्चन करवाए हैं, ठीक है, तो जीएस के पचास क्वेश्चन वहाँ से हो गए, हालांकि उसने और ऑप्शन डिटेल में बता दिए, लेकिन भाई वो काम की चीज़ नहीं है मानो। उतने में आप अपना आधा घंटा रिवीजन कर लो, आधे घंटे क्वेश्चन लगाओ प्रीवियस ईयर, उनका सॉल्यूशन देखो, तो सॉल्यूशन में भी आजकल हर जगह बुक्स ले लो या फिर ऑनलाइन ले लो, सॉल्यूशन में भी डिटेल चीज़ें दे रखी होती हैं चार ऑप्शंस की, तो भाई वो चीज़ें ज़्यादा इफेक्टिव है मेरे हिसाब से।
तो आपको बस केवल यही करना है भाई, जो बिगिनर्स हैं खासकर, कि भाई अपना सिलेबस देखो, सिलेबस जो चैप्टर आपका नहीं हुआ है फटाफट से वो कर लो, क्योंकि चैप्टर आप छोड़ोगे उसमें से दो तीन क्वेश्चन आ गए, नहीं किए वहीं पर कंपटीशन में नीचे आ जाओगे। पॉइंट फाइव नंबर से हज़ारों में रैंक नीचे गिर जाती है, आप सभी को पता होगा, नहीं पता तो मैं बता दे रहा हूँ। तो आपको यही करना है, सिलेबस आपका हो चुका है, चैप्टर वाइज क्वेश्चन लगाओ, प्लस सेक्शनल मॉक लगाओ डेली, जीएस और इंग्लिश का ऑनलाइन लगाओ, ऑनलाइन ही लगाओ सेक्शनल मॉक तो, ठीक है। जो चैप्टर वाइज है, चैप्टर वाइज आप प्रीवियस ईयर बुक बता दी इंग्लिश की, ऐसे ही जीएस लगाना है आपको प्रीवियस ईयर चैप्टर वाइज, ठीक है। तो भाई ये है कॉन्सेप्ट, इसी में आपको घूमना है। और हाँ, रिवीजन करना मत भूल जाना, जो आपने पढ़ रखा है उसे रिवीजन करना है बार बार। स्टैटिक जीके में जो चीज़ नहीं याद हो रही है उसे सुबह आधे से पौन घंटे उसको रिवीजन करना है जो स्टैटिक में याद नहीं हो रहा था आपको, ठीक है। स्टैटिक जीके का भारी भरकम पार्ट पूछा जाता है, डांसर्स है ना, फेस्टिवल्स और इंस्ट्रूमेंटलिस्ट, भाई इनमें से तीन चार क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे भाई उसी में से आ जाएंगे आपको चार पांच क्वेश्चन, तो करंट अफेयर के दो तीन क्वेश्चन। भाई कुछ नहीं है, मेरी बात मानो, बस हवा बना रखा है कि इतना कंपटीशन है, इतने बच्चे हैं, ये है वो है। एकदम फ्री माइंड से अपने आप को देखो कि हाँ भाई मैंने स्ट्रेटजी का इतना पार्ट कर लिया है, मुझे रिवीजन करना है, मुझे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं, बस। दुनिया जो कर रही है भाई करने दो। दुनिया भाई चार लोगों को देख रही है, चार लोगों की चार बातें होती हैं, कंफ्यूजन हो रहा है वहाँ पर क्रिएट। लेकिन जो बेसिक फंडा है वो मैंने आप लोगों को बता दिया, वो आपकी मर्जी अब क्या करना है। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है, क्योंकि बहुत कम लोग सब्सक्राइब कर दें। और अगली वीडियो में मिलता हूँ, कोई भी डाउट है कमेंट जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत।